Hello friends, welcome back to my channel. Friends, इस blouse की जो कटिंग थी मैंने आपके साथ शेयर की है। अगर वो आपने नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी हुई है, वो जाकर आप देख सकते हैं। तो अब इसकी हम स्टिचिंग करेंगे। तो सबसे पहले हमें बैक पार्ट को स्टिच करना है। तो देखिए जो सैंटून फैब्रिक है उसको राइट साइड पर रखा, उसके ऊपर लाइनिंग रख ली है और इस तरह से पेपर पेस्टिंग लिए इसको कट किया और इस तरीके से रख लिया। तो ज़रूरी नहीं है कि आप इसको पेस्ट कर कर ही स्टिच करें, आप इस तरह से नॉर्मल भी स्टिच कर सकते हैं। एक स्टिच हम लाइनिंग फैब्रिक के ऊपर से करेंगे, अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेना है। बाकी साइड से भी स्टिच करेंगे और इसका जो दूसरा पार्ट है उसको भी स्टिच कर लेना है। ये देखिए, तो इस टाइप से हम साइड का एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लेंगे। तो यहाँ पर जो हमारे दोनों पार्ट है वो हमने यहाँ पर स्टिच कर लिए हैं। अब इनके ऊपर हमें लाइनिंग जो हमारा मेन फैब्रिक है वो रखना है और इसे स्टिच करना है। तो देखिए यहाँ पर जो नेट फैब्रिक है उसमें हल्के से क्रेस आ रहे हैं, तो आप बिल्कुल लाइट आयरन करके इनको जो क्रेस है वो हटा सकते हैं। तो मैंने उनको हटा लिया, सभी साइड से स्टिच करके नेट को स्टिच कर लिया है। अब यहाँ पे हमने सैंटून फैब्रिक लेना है हुक की पट्टी लगाने के लिए, तो इसे डबल करते हुए स्टिच किया है। लाइनिंग इसलिए नहीं लिया क्योंकि लाइनिंग जो लेते वो अच्छा नहीं दिखता, तो इसलिए हमने यहाँ पर सैंटून फैब्रिक लिया है ताकि जो बैक वाला पार्ट है वो सेम दिखे, क्योंकि नीचे की साइड हमने सैंटून फैब्रिक दिख रहा है तो यहाँ पर भी हमने सैंटून फैब्रिक ही लगाया है। इस तरह से स्टिच कर लिया तो हुक की पट्टी कंप्लीट हो गई है। और अब हमें आई की पट्टी लगानी है। तो आई की पट्टी को लाइनिंग के साथ स्टिच किया और इसको वेट में 2.5 इंच लिया है। तो देखिए इसको नीचे के साइड रखते हुए स्टिच किया, साइड से हम फोल्ड करेंगे और इसे स्टिच करेंगे। एक्स्ट्रा पट्टी थी वो कट कर ली है, एक स्टिच और कर लिया तो आई की पट्टी भी कंप्लीट हो गई है। बैक टैक्स लगाना है जिसकी लेंथ हम फोर इंच रखेंगे और नीचे के साइड पट्टी लगानी है। तो पट्टी की जो वेट है वो हमने टू इंच की रखी है। एक स्टिच पट्टी के ऊपर से किया, अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेना है। तो पट्टी कंप्लीट हो गई। दूसरे पार्ट में भी पट्टी को लगा लेना है। अब यहाँ पर हमें क्रॉस में पट्टी कट की है नेट फैब्रिक की, डबल करते हुए नेक पर स्टिच कर लिया। पूरे ही नेक पर हम कट लगाएंगे, एक स्टिच पट्टी के ऊपर से करेंगे।
अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेना है। दूसरा पार्ट भी स्टिच करेंगे और यहाँ पर हमारा बैक पार्ट कंप्लीट हो गया है। फ्रंट पार्ट को लाइनिंग सेंटून साथ में हमने स्टिच कर लिया तीनों पार्ट को। अब यहाँ पर प्रिंसेस कट वाला जो पार्ट है उसको स्टिच कर लेना है। ये देखिए तो स्टिच किया, दूसरा पार्ट भी स्टिच करेंगे। दोनों पार्ट स्टिच कर लिए। अब जो हमारा नेक है वहाँ पर हमें यहाँ पे पट्टी लगानी है डबल करते हुए। एक स्टिच पट्टी के ऊपर से कर लेना है कट लगाने के बाद और इसे अंदर की साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। ये देखिए इसे स्टिच कर लिया है। अब जो हमारा फ्रंट वाला पार्ट था, जो डिज़ाइन थी इसकी, ये वाली, हमें यहाँ पे क्रॉस में पट्टी कट करनी है नेट फैब्रिक की। डबल करते हुए यहाँ पर स्टिच करना है। तो जो पट्टी है आपको उसे क्रॉस में ही कट करना है, तभी हमारे जो नेक है उसमें फिनिशिंग आएगी। और डबल करते हुए ही स्टिच कर लेना है। कट लगाएंगे पूरे ही नेक पर और एक स्टिच पट्टी के ऊपर से करेंगे। अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। यहाँ पर देखिए पट्टी ली है, इस पर एक साइड पीको कर लिया और इसे विड्थ में हमने डेढ़ इंच का लिया है। इस पर हमें छोटी छोटी प्लेट्स डाल लेनी है। तो जो फैब्रिक, जो नेट फैब्रिक था उसके साइड में से ही ये प्लेन फैब्रिक बचा था, नेट फैब्रिक, तो उसी को मैंने यहाँ पर यूज़ किया है डिज़ाइन के लिए। इस टाइप से हमने यहाँ पर फ्रिल को बना लिया है और यहाँ पर स्टिच कर लेना है। ये देखिए, तो आप अपने अकॉर्डिंग जो फ्रिल की लेंथ है वो आप छोटी बड़ी कर सकते हैं। तो देखिए फ्रिल को हमने यहाँ पर लगा लिया। अब जो साइड वाला नेट फैब्रिक का जो पार्ट था ना, छोटा वाला, उसको भी हमें यहाँ पर स्टिच कर लेना होगा। तो पहले हम ये वाले पार्ट को स्टिच करेंगे। तो देखिए नीचे की साइड हमने पैड रखा, उसके ऊपर हमें ये वाला पार्ट रख लेना है, क्योंकि पैड रखने के बाद ही इसमें फिटिंग आएगी।
और इसे हमें सभी साइड से स्टिच कर लेना है। तो देखिए पैड को रखे रहना है नीचे के साइड ही और आपको इसे स्टिच करते जाना है ताकि जब इसे पहने तो ऊपर के साइड का जो पार्ट है वो आपका फ्लैट ना हो और उठा हुआ ही दिखे। तो इसलिए हमने यहाँ पर इसको पैड रख कर और फिर हम इसे स्टिच कर रहे हैं। ये देखिए यहाँ से भी हमको स्टिच कर लेना है। अब यहाँ पर देखिए जो साइड वाला पार्ट था ना, मैं इस वाले पार्ट का बोल रही थी कि साइड वाला जो ट्रांसपेरेंट फैब्रिक है उसको हमें यहाँ पर इस तरह से पट्टी लगाकर स्टिच कर लेना है और इस पर भी हमें फ्रिल लगानी है। तो देखिए यहीं पे इस टाइप से फ्रिल लगाएंगे। अब यहाँ पर नीचे की साइड पट्टी लगा लेनी क्योंकि वो वाले पार्ट को हमने ज्वाइन कर लिया है इसमें। और पट्टी की जो विड्थ है वो टू इंच की रखी है, तो जैसे हमने बैक पार्ट में लगाई थी सेम वैसे ही लगाना है इसे। और यहाँ पर हमारा जो फ्रंट पार्ट है वो बनकर कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ पर देखिए जो फ्रिल है यहाँ पर, तो इसकी जो लेंथ ली है फ्रिल की वो टू इंच की ली है हमने, ठीक है। और जो हमने नेक पर लगाई है वो डेढ़ इंच की ली थी, इसे हमने टू इंच का लिया है। तो इस तरीके से स्लीव्स में इसे लगा लिया है। तो स्लीव्स भी हमारी कंप्लीट हो गई हैं और अब हमें शोल्डर को स्टिच कर लेना है। एक स्टिच हमने इसको राइट साइड पर करी है, बिल्कुल साइड से कर लेनी है। अब यहाँ पर हमें स्लीव्स को स्टिच कर लेना है सेंटर पर रखते हुए। दोनों ही स्लीव्स को सेम इसी तरीके से स्टिच करेंगे। अब सेंटर पर हमें पिन अप कर लेना है और साइड से हम इसे स्टिच करेंगे।
साइड का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको कट कर लेना है। blouse को उल्टा करके स्टिच करेंगे। तो साइड से एक पैर का मार्जिन रखते हुए स्टिच कर लेना है। सेंटर से हमें चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर मार्किंग करनी है नाइन इंच पर। यहाँ पर वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है seven point five inch. Sleeves round का हाफ लेना है थ्री इंच और दोनों मार्किंग को, सॉरी, तीनों मार्किंग को मिलाते हुए हमें फिटिंग लगा लेनी है। तो फ्रेंड्स, हमारा ये Designer blouse बनकर कंप्लीट हो गया है। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.